हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप android studio में आने वाली HAXM की एरर को सॉल्व कर सकते हैं। HAXM की ये जो एरर है वो सिस्टम डिपेंडिंग है, किन्हीं सिस्टम्स में ये एरर आती है और किन्हीं सिस्टम्स में ये एरर नहीं आती। बेसिकली फ्रेंड्स, जब भी आप android studio को इंस्टॉल करते होंगे तो डाउनलोडिंग कंपोनेंट के दौरान आपको ये एरर देखने को मिलती होगी। यहाँ लिखा हुआ होता होगा HAXM installation failed, to install HAXM follow the instruction. या फिर फ्रेंड्स, जब भी आप अपने प्रोजेक्ट को एमुलेटर पे रन करते हैं तो आप एक वर्चुअल डिवाइस क्रिएट करते हैं, उस वक्त आपको यहाँ देखने को मिलता होगा haxm not installed. Then आप install HAXM पे क्लिक करते होंगे तो आपको ये एरर देखने को मिलती होगी। But I am pretty sure इस वीडियो को देखने के बाद आप HAXM की ये जो एरर है उसे इजीली सॉल्व कर पाएंगे। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Hi friends, I'm Rahul Jangid, founder of Programming with RJ. So let's get start together. HAXM की इस एरर को सॉल्व करने के लिए हम दो Steps को फॉलो करेंगे, जिसमें हमारी फर्स्ट स्टेप ये होगी कि हम BIOS में virtualization technology को अनेबल करेंगे। सेकंड, हम HAXM को मैनुअली इंस्टॉल करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम हमारे फर्स्ट स्टेप को देख लेते हैं, जिसमें हम BIOS में virtualization technology ये जो ऑप्शन है उसे अनेबल करेंगे। फ्रेंड्स, किसी भी सिस्टम में BIOS को ओपन करने के लिए हमें एक की की नीड होती है और ये जो की है वो हर सिस्टम के लिए डिफरेंट होती है। फॉर एग्जांपल, Lenovo की पीसी में आपको F1 की को 5 to 10 times press करना होता है। सो फ्रेंड्स, ये जो की है वो हर सिस्टम के लिए अलग अलग होती है। आप इसे गूगल करके फाइंड आउट कर सकते हैं। मैं आपको इन्हें फाइंड आउट करके बताता हूँ। इसके लिए आप लिखेंगे BIOS की फॉर एंड then आप अपने सिस्टम को यहाँ लिखेंगे। अगर आपका सिस्टम Lenovo का है तो Lenovo लिखें, HP का है तो HP, Dell है तो Dell, ठीक है। फॉर एग्जांपल, मैं यहाँ Lenovo को सेलेक्ट करके एंटर कर रहा हूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ आपको लिखा हुआ मिलेगा कि आपको F1 की 5 to 10 times press करनी होती है। अगर मैं यहाँ Dell को सेलेक्ट करूँ और एंटर करूँ तो आप देखेंगे कि आपको यहाँ लिखा हुआ मिलेगा कि आपको F2 की प्रेस करनी होती है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप गूगल सर्च करके आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपके सिस्टम के लिए BIOS open करने के लिए कौन सी की नीड होती है। सो इसके लिए आपको आपके पीसी को रिस्टार्ट करना होगा। Then जैसे ही पावर ऑन हो तो आप अपने ये जो की है उसे 5 to 10 times press करें। प्रेस करने के बाद आप देखेंगे कि आप BIOS में एंटर कर चुके हैं। फ्रेंड्स, आप वहाँ फाइंड आउट करें कि आपका जो virtualization technology का ऑप्शन है वो कहाँ है एंड then आप उसे अनेबल कर दें। कुछ इस तरीके से हम जो है वो हमारे virtualization technology को अनेबल करते हैं। आप BIOS में देखेंगे कि आपको virtualization technology ये जो ऑप्शन है वो दिखेगा एंड then आपको उसे अनेबल करना है।
Then friends आप इसे F10 दबा के सेव करें। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी फर्स्ट स्टेप जिसमें हमने BIOS के अंदर virtualization technology के ऑप्शन को अनेबल किया। Now friends, अब हम हमारी सेकंड स्टेप पे चलते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमें HAXM को मैनुअली इंस्टॉल करना है। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको लिखना है intel haxm download, then आप एंटर करें तो आपको ये जो फर्स्ट लिंक है इस पर आप क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये इंटरफेस ओपन होके आएगा जिसमें आपको GitHub की एक रेपोजिटरी ओपन होके आएगी। फ्रेंड्स, ये जो रेपोजिटरी है वो इंटेल के द्वारा प्रोवाइड की गई है। Then आप स्क्रॉल करें और नीचे आएँ तो आपको यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ हियर पे क्लिक करें। जैसे ही फ्रेंड्स आप हियर पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको ओपन होके आएगा। आप यहाँ नीचे आएँ तो आप देखेंगे कि यहाँ आपको HAXM Windows के लिए भी है और HAXM macOS के लिए भी है। फिलहाल के लिए मैं विंडोज़ के लिए इंस्टॉल कर रहा हूँ, तो आप यहाँ विंडोज़ पे क्लिक करें। आप देखेंगे कि आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। फ्रेंड्स, मेरा HAXM download हो चुका है। नव आप इसे एक्सट्रैक्ट करें। जैसे ही आप इसे एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपको एक फोल्डर मिलेगा, आप इसे ओपन करें। ओपन करने के बाद आपको यहाँ HAXM setup मिलेगा, आप इसे रन करें। Then friends, आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होके आएगा, तो आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करें। Then friends, आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोसेस चलेगी एंड then आपको फिनिश पे क्लिक करना है। सो फ्रेंड्स, फिनिश पे क्लिक करने के बाद आपका HAXM install हो चुका है। Now friends, अब हम देख लेते हैं कि हमारा HAXM install हुआ है या नहीं। इसके लिए मैं android studio का एक प्रोजेक्ट ओपन कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैंने मेरा android studio open कर लिया है। नाउ यहाँ से मैं AVD manager को ओपन कर रहा हूँ। Then यहाँ एक वर्चुअल डिवाइस को क्रिएट कर रहा हूँ। Then यहाँ कोई भी एक डिवाइस को आप सेलेक्ट करें और नेक्स्ट पे क्लिक करें। Now friends, आप यहाँ देख रहे होंगे कि वो जो रिकमेंडेशन में हमारे पास एरर थी haxm not installed, वो अब नहीं आ रही है। सो फ्रेंड्स, इसका मतलब ये है कि हमारे जो HAXM है वो प्रॉपरली इंस्टॉल्ड हो चुका है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप HAXM की ये जो एरर है उसे सॉल्व कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। इसी तरीके से आप मुझे सपोर्ट करते रहिए, मेरी वीडियोस को देखते रहिए, मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.